Memory cache. कैशे एक विशेष उच्च गति कम मात्रा की मेमोरी है जो प्रोसेसिंग hardware के नज़दीक है और जिसके लिए यह आरक्षित है। जब डाटा कैशे में पाया जाता है, तब यह एक कैशे हिट कहलाता है और जब डाटा कैशे में नहीं पाया जाता है, तब इसे कैशे मिस कहा जाता है और डाटा धीमी मेमोरी में एक्सेस करने की ज़रूरत होती है। एक कैशे एल्गोरिथम की एफिशिएंसी हिट या मिस दर से मानी जाती है। एम्बेडेड आर्किटेक्चर में दोनों डाटा कैशे और इंस्ट्रक्शन कैशे शामिल हैं। विभिन्न कैशे लेवल्स मौजूद हैं। L1 या प्राथमिक कैशे, L2 या सेकेंडरी कैशे, L3 cache. Core processor. Hardware design में स्पष्ट ट्रेंड मल्टी कोर प्रोसेसर की है। मल्टी कोर प्रोसेसर के प्रदर्शन में सुधार, बिजली की खपत को कम करने और कई कार्यों के लिए एक साथ अधिक कुशल प्रोसेसिंग प्राप्त करने के लिए दो या अधिक विशिष्ट कोर प्रोसेसर होते हैं। एकल चिप पर कई कोर रखने के कारण उन दोनों के बीच काफ़ी तेज़ी से संवाद होना संभव होता है। डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस यानी DMA. Direct memory access DMA embedded system के लिए आवश्यक है क्योंकि यह कोर प्रोसेसर का बिना उपयोग किए मेमोरी से या मेमोरी द्वारा बड़ी मात्रा में जानकारी के स्थानांतरण की अनुमति देता है। सीपीयू डीएमए स्थानांतरण के लिए डिवाइस जैसे डिस्क ड्राइव को सेट करता है और डीएमए इंटरप्ट को निष्क्रिय करता है। डाटा को डीएमए मेमोरी में स्थानांतरित किया जाता है, जबकि सीपीयू अन्य कार्यों को संभालने के लिए मुक्त कर दिया जाता है। एक बार जब डाटा स्थानांतरण पूरा हो जाता है, तब सीपीयू को बाधित कर इसे डीएमए स्थानांतरण के बाद क्लीनअप को संभालने की अनुमति देता है। फ्लोटिंग पॉइंट यूनिट यानी FPU. Floating point unit FPU processor का एक हिस्सा है जो कि फ्लोटिंग पॉइंट संख्या पर ऑपरेशंस के लिए समर्पित है। विशेष hardware का उपयोग तेज़ी से ऑपरेशन, कम बिजली की खपत और गर्मी को डिसिपेट या क्षय होने की अनुमति देता है। विशिष्ट ऑपरेशंस घटाव, गुणा, वर्गमूल और विभाजन हैं। DSP DSP digital signal processor इन सभी को प्रदान करने में सक्षम है। बहुत उच्च प्रदर्शन, कम उत्पादन लागत, कम ऊर्जा की खपत, रियल टाइम ऑपरेशन, उच्च इंटरप्ट दरें, गहन संख्यात्मक गणना। इस तरह के बार बार होने वाले कार्य जैसे fast Fourier transforms, digital filters, pattern की पहचान, इमेज प्रोसेसिंग और बोली या स्पीच की पहचान के रूप में वे इस तरह के एप्लीकेशंस जैसे ऑडियो, वीडियो और मल्टीमीडिया पेरिफेरल्स, डिस्क ड्राइव और चिकित्सा और वैज्ञानिक एप्लीकेशंस के लिए इमेज प्रोसेसिंग सिस्टम के लिए प्रमुख घटक हैं।
Frame programmable gate array FPGA FPGA द्विआयामी एरेज होते हैं। Logic blocks, connections. Programmable interconnect के हायरार्की लॉजिक ब्लॉक्स के रूप में कुछ हद तक एक चिप प्रोग्रामेबल ब्रेडबोर्ड की तरह सिस्टम डिजाइनर के द्वारा ज़रूरत के अनुसार इंटरकनेक्ट होने की अनुमति देता है। लॉजिक ब्लॉक्स और इंटरकनेक्ट ग्राहक या डिजाइनर द्वारा प्रोग्राम किए जा सकते हैं, जो एफपीजीए द्वारा निर्मित हैं, जो कोई भी लॉजिकल फ़ंक्शन इंप्लीमेंट कर सकता है, इसलिए इसका नाम फ़ील्ड प्रोग्रामेबल होना योग्य है। कॉन्फ़िगरेशन एफपीजीए अपने यूज़र्स को कॉन्फ़िगर करने के लिए एक तरीका प्रदान करता है। लॉजिक ब्लॉक्स के बीच इंटरसेक्शन, प्रत्येक लॉजिक ब्लॉक का फ़ंक्शन। एफपीजीए का लॉजिक ब्लॉक इनमें से किसी के भी द्वारा इंप्लीमेंट किया जा सकता है। ट्रांजिस्टर पेयर्स, कॉम्बिनेशनल गेट्स जैसे बेसिक NAND गेट्स या XOR gates. N input lookup सारणी, मल्टीप्लेक्सर्स एंड और संरचना में विस्तृत fan, ASIC application specific integrated circuit ASIC एक एकीकृत सर्किट या आईसी है जिसे एक विशिष्ट उपयोग के लिए कस्टमाइज किया गया है। उदाहरण के लिए, एक चिप जो जीपीएस में चलाने के लिए पूरी तरह से बनाया गया है, वह एक ASIC है। मूरे के नियम का पालन करते हुए एक अधिकतम ASIC का आकार 5000 गेट से 10 करोड़ गेट से अधिक हो गया है। आधुनिक ASICs में अक्सर पूरे 32 bit processor, ROM, RAM, EEPROM, flash और अन्य बड़े ब्लॉक्स का निर्माण शामिल है। कुछ परिस्थितियों में इस तरह का ASIC एक SOC यानी सिस्टम ऑन चिप कहा जा सकता है। ASIC hardware description language यानी HDL का प्रयोग करके डिज़ाइन किए जाते हैं। उदाहरण के लिए वेरीलॉग या VHDL ASIC फंक्शनैलिटीज का वर्णन करने के लिए ASIC डिज़ाइन डिज़ाइनर को एक ही चिप में अधिक सर्किट बनाने की अनुमति देते हैं, जबकि सर्किट्स को अगर प्रोप्राइटरी चिप्स के द्वारा असेंबल किया जाता तो इसे ज़्यादा कंपोनेंट्स और बोर्ड क्षेत्र की आवश्यकता होती। यह कम उत्पादन लागत, बेहतर प्रदर्शन देता है और यहाँ तक कि कुछ चिप डिज़ाइन ऐसे हैं जो कि तकनीकी रूप से डिस्क्रीट कंपोनेंट्स का उपयोग करके संभव नहीं होंगे।